नमस्कार दोस्तों, मैं Nitish kumar learn maths में आपका स्वागत करता हूं और आज हम 75 Hard सीरीज में Mock 31 का Discussion करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है इसमें है कि एक इलेक्शन हुआ है दो कैंडिडेट के बीच, एक को 75% वोट मिला है और पाँच सौ बीस वोट से जीत गया, तो टोटल वोट कितने होंगे? अगर एक को 75% मिला है मतलब दूसरे को 25% मिला होगा, यही बात है। दोनों के बीच का गैप कितना है? बोलो कि गैप तो 50% का है और इसी का वैल्यू कितना दिया है 520, 100% कितना हो जाएगा 1040। और वो कितने वोटों से जीत गया, इस वोटों से नहीं बताना है टोटल कितने वोट पड़े थे, तो 100% ही वोट पड़े होंगे, तो सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर 1। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि किरण ने 5 पे 5 सोना किशोर को दिया और कंपाउंडिंग क्या है 12% पर एनम और कंपाउंडिंग एनुअली है। किशोर ने काव्या को सिंपल इंटरेस्ट पे दिया 15% पर एनम करके, तो हमें बताना है कि what is the difference earned by Kiran and Kishore. Kiran and Kishore ने 3 साल बाद जो इंटरेस्ट मिलेगा उसका डिफरेंसेस क्या है, देख लेते हैं। तो सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट वाला अगर हम देखें तो 3 साल में कितना हो जाएगा, 15 गुना 3 मतलब कि 45%। तो किशोर को काव्या से 45% का इंटरेस्ट मिलने वाला है। अभी हम देखते हैं कि किरण को किशोर से कितना मिलेगा। इसके लिए आर इफेक्टिव निकालना होगा। हर एक साल 12% है, 3 साल के लिए आएगा तो three R plus three R square by hundred plus R cube बटा एक पे चार सोना। और ये हम आपको बता चुके हैं 3 साल के लिए अगर आर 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 करके आएगा तो कैसे इफेक्टिव निकालना है। 12 पुट करेंगे तो बारह तिया छत्तीस यहाँ से आ जाएगा और 144 को 3 से करेंगे कितना आएगा, जैसे 144 को 3 से करेंगे तो चौथिया बयालीस, एक तैतालीस, चार सौ बत्तीस, तो चार सौ बत्तीस बटा सौ यहाँ से आ गया। और यहाँ से करेंगे तो कितना आएगा, बारह का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस बटा एक दो तीन चार, तो छत्तीस और चार यहाँ से आ गया फोर्टी पॉइंट थ्री टू और जीरो दशमलव वन सेवन टू एट। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो आ जाएगा forty point four nine two eight percent. ठीक है, तो एक का 45% आ रहा है, दूसरे का 40.4928% आ रहा है, तो जो डिफरेंस है दोस्त, डिफरेंस कितने का आ जाएगा, यहाँ से तो 2 आ जाएगा और फिर 9 में से 2 गया 7, 9 में से 9 गया 0, 9 में से 4 गया 5 और आपका 44 में से 40 गया 4, तो 4.5072% का डिफरेंस आ रहा है। अगर अमाउंट के टर्म में हम निकालें डिफरेंस तो ये आ जाएगा 5 पे कितना शून्य था, 5 शून्य, 5 पे 1 2 3 4 5 गुना 4.5072 डिवाइडेड बाई 100, दो जीरो चला गया, अच्छा 5 जीरो था ना, तो दो जीरो चला गया, बाकी 3 जीरो आ गया। 3 जीरो होने से 5 into four five zero seven point two आ जाएगा, पाँच दूना दस, सात पचे पैंतीस, एक छत्तीस, और पचा है पच्चीस, और पंचों का बीस और दो बाईस, तो बाईस पाँच तीन छः, तो सही उत्तर क्या आ गया ऑप्शन नंबर वन। सो देखिए आपको जो फॉर्मूले बताए गए वो बहुत ही काम का होता है। कभी कभी कैलकुलेशन करना पड़ेगा, लेकिन अगर आपको फॉर्मूले पते हैं, रिजल्ट्स पते हैं, तो आप आसानी से कर पाएंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर तीन में है कि आकाश जो है काम को तिरसठ दिन में कर सकता है, दिश-, दिशा उसको चौरा-, चौरासी दिन में कर सकती है। दोनों ने बारह दिन तक काम किया, उसके बाद दिशा ने छोड़ दिया, आकाश ने बाकी का काम कंप्लीट किया है। Then total number of days कितना लगा। यहाँ पे आकाश है और ये दिशा, एक सिक्सटी थ्री और एक एटी फोर। टोटल एलसीएम लेने जाएं तो इक्कीस तिया तिरसठ, इक्कीस चौक चौरासी, तो इक्कीस गुना तीन गुना चार तो आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप देखें तो आकाश का इफिशियंसी क्या होगा, टोटल वर्क में आप तिरसठ से भाग देंगे तो ये चार आ जाएगा और इनका इफिशियंसी कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो जो टोटल वर्क आया है ना दोस्त, चार तिहाई बारह और बाद में चौबीस एक पच्चीस, दो सौ बावन आया है। दो सौ बावन को कैसे करेंगे, पहले दोनों मिलकर बारह दिन तक काम किया, दोनों मिलकर तो चार प्लस तीन बारह दिन तक काम किया। इसके बाद आकाश को ही पूरा काम करना है, तो आकाश जो है फोर इफिशियंसी से करेगा एन डे तक। फोर एन का वैल्यू कितना आ गया यहाँ से देखेंगे तो, या फिर ऐसे करेंगे तो चार से करेंगे तो ये तीन बार में चला जाएगा, एंड चार छक्के चौबीस, चार तिया बारह, तिरसठ बार में चला जाएगा। एन का वैल्यू कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री में से बारह तिया छत्तीस चला गया, नहीं चार तीन सात तिया इक्कीस चला गया, तो बचा कितना फोर्टी टू। टोटल टाइम कितना लगा भैया, forty two plus twelve, fifty four days. तो फिफ्टी फोर डेज में वो काम कंप्लीट हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर में है आपका कि एक्स ने एक डजन पेंसिल खरीदा है साठ रुपए में और बीस पेन खरीदा है दो सौ में। Total average cost of stationery क्या होगा। देखिए साठ रुपए में एक डजन, यहाँ पे रुपए है या फिर प्राइस लिख लेते हैं, और यह है आपका अमाउंट या नंबर लिखिए। फिर दो सौ में कितना पेन खरीदा है, बीस पेन खरीदा है, कोई दिक्कत नहीं। हमें क्या चाहिए, एवरेज चाहिए। एवरेज कैसे निकालेंगे, टोटल प्राइस बटा टोटल आइटम्स। टोटल प्राइस हो गया सिक्सटी जोड़ टू हंड्रेड और आइटम हो गया बारह जोड़ बीस। तो दो सौ साठ को आपको बत्तीस से भाग देना है, तो चार अट्ठे बत्तीस, चार छक चौबीस एंड पैंसठ, तो अट्ठी अट्ठी चौंसठ, एक दो पाँच, आठ दशमलव एक दो पाँच करके आ रहा है, तो सही उत्तर क्या आ जाएगा option number two. Question number five में है कि marks obtained by seven student जो है इतना है, हमें बताना है एवरेज मार्क्स कितना होगा। एवरेज निकालना है, एवरेज निकालने के लिए हम डेविएशन का यूज कर सकते हैं। मान लेते हैं कि जो एवरेज है वो सत्तर मान लीजिए, तो पहला तो सत्तर आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा सत्तर से पंद्रह ज़्यादा है, तीसरा सत्तर से पच्चीस ज़्यादा है, तीसरा चौथा जो है सोलह ज़्यादा है, एक चार ज़्यादा है, एक तेरह ज़्यादा है और एक तीन कम है, दो चार छः, और टोटल सात से डिवाइड करना पड़ेगा। तो सत्तर प्लस ऊपर कितना गया पच्चीस पंद्रह चालीस, चालीस सोलह छप्पन चार साठ और दस सत्तर, सत्तर बटा साठ कितना आ गया अस्सी। तो जो एवरेज होगा इसका क्या आ जाएगा अस्सी, जो कि option number two. Question number six में total surface area of cylinder जिसका रेडियस सात सेंटीमीटर है and curve surface area three five two zero है, क्या हो? देखिए सी ए से दिया हुआ है three five two zero plus two pi r square हो जाएगा, क्योंकि ये तो आपका सी ए से है। तो भैया थ्री फाइव टू जीरो तो है ही, दो गुना बाईस बटा सात गुने सात गुने सात। वैसे हमें पता है रेडियस सात रहता है तो एरिया कितना आ जाता है एक सौ चौवन, एक सौ चौवन का डबल कितना होता है तीन सौ आठ। तो तीन पाँच दो जीरो प्लस थ्री जीरो एट आ गया थ्री एट टू एट और सही उत्तर आ जाएगा option number two. Question number seven में है कि शॉपकीपर जो है बारह परसेंट का डिस्काउंट देता है मार्क प्राइस पे, सेलिंग प्राइस ऑफ आइटम अगर इतना है तो मार्क प्राइस कितना हो। अगर बारह प्रतिशत का डिस्काउंट दिया मतलब कि एटी एट परसेंट बचा, जिसका वैल्यू दिया है वन थ्री टू जीरो जीरो। अब देखें बाईस चौक अट्ठासी, बाईस छक बत्तीस से छः सौ, चार से डेढ़ सौ, तो सौ प्रतिशत का वैल्यू कितना हो गया भैया एक पाँच जीरो पे डबल जीरो, और सही उत्तर आ जाएगा option number one. Question number eight में है आपका कि shopkeeper marks is good twenty percent above cost price. Cost price से ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा पे मार्क किया है। कस्टमर को ट्रिक करने के लिए वो दस परसेंट का डिस्काउंट देता है मार्क प्राइस पे और एक फॉल्टी वेट यूज करता है आठ सौ ग्राम का एक के जी के जगह पे, तो ओवरऑल प्रॉफिट क्या होगा आइए देखते हैं। पहले बीस प्रतिशत ज़्यादा है, मतलब अगर कोई डिस्काउंट नहीं होता तो पाँच के आइटम के लिए वो दुकान ग्राहक से छः रुपये लेता। दूसरा है वो बोला है कि देख भैया तुमको दस परसेंट का तो अब भी दे रहे हैं, मतलब बोल रहा है कि देखो ये जो दस रुपये का सामान हम तुमको नौ में दे रहे हैं, खुश रहो। चलो ठीक है, खुश था वो। लेकिन बाद में हुआ कि आठ सौ ग्राम ही दुकानदार के पास से जा रहा है, लेकिन वो एक हज़ार ग्राम का पैसा ले रहा है, मतलब ये चार हो गया ये पाँच हो गया। तो ओवरऑल देखे तो ये पाँच से पाँच चला जाएगा ना, दो दूना चार, दो तिहाई छः, तो यहाँ पे आ गया बीस के सामान को सत्ताईस में बेच रहा है, सात का फायदा हुआ है, तो परसेंटेज फायदा कितना होगा, सात का फायदा बीस पे गुना का सौ कर देंगे तो पैंतीस प्रतिशत। तो ये पूरा जो खेल है इसमें पैंतीस प्रतिशत का उससे फायदा हुआ है। क्वेश्चन नंबर नौ में है कि इसको 102 से डिवाइड करना है, रिमाइंडर क्या होगा, 102 से डिवाइड करना है। एक है आपका 24 का पावर तीन, दूसरा है 25 का पावर तीन, फिर है 26 का पावर तीन और ये आपका 27 के पावर तीन, यही है ना।
तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, अगर आप इसको 102 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो आ जाएगा। कैसे आया देखिए, सबसे पहले बताइए ये जो आपको डेटा दिया हुआ है 24 का पावर तीन जोड़ 25 का पावर तीन जोड़ 26 का पावर तीन जोड़ 27 का पावर तीन, क्या हम बोल पाएंगे इवन है? बोलोगे कैसे? 24 का पावर तीन ये इवन हो गया, 26 वाला भी इवन हो गया, 25 का पावर तीन ऑड होगा, 27 का पावर तीन भी ऑड होगा, दो ऑड जोड़ के इवन आएगा, तो इवन और ऑड मिलके क्या आ गया, इवन आ गया, कोई दिक्कत नहीं। इवन होते ही दो से तो डिविजिबल है। ये जो 102 है, 102 को हम क्या लिख सकते हैं, इक्यावन गुना दो लिख सकते हैं, तो दो का तो काम हो गया। अभी हमें देखना है क्या ये इक्यावन से डिविजिबल है, अगर इक्यावन से भी डिविजिबल हो गया तो 102 से डिविजिबल हो जाएगा। और आपको बताया गया होगा कि a to the power m plus b to the power m जो है ना is divisible by divisible by a जोड़ बी। क्या होना चाहिए भैया, बस m का वैल्यू क्या होना चाहिए, ऑड नेचुरल नंबर होना चाहिए, मतलब कि ऑड नेचुरल नंबर, ठीक है। तो यहां तक बात समझ में आ गई। अभी इधर जो हमें दिया हुआ है ना पावर तीन है, पावर तीन तो आपको क्या है, ऑड नेचुरल नंबर है, तो इसको हम लिखेंगे 24 का पावर तीन जोड़ 27 का पावर तीन और एक हो गया 25 का पावर तीन जोड़ 26 का पावर तीन। देखिए A cube plus B cube चौबीस जोड़ सत्ताईस से कटेगा, चौबीस जोड़ सत्ताईस क्या होता है इक्यावन, इक्यावन से डिविजिबल है, और ए आपका 25 जोड़ 26 कितना आ गया, इक्यावन से डिविजिबल है। तो हमें पता चल गया कि ये ओवरऑल इक्यावन का भी मल्टीपल है, एम है तो यहाँ एन लिख लेते हैं। तो ये एक तो ये इक्यावन से डिविजिबल है, दूसरा आपका किससे डिविजिबल है, दो से डिविजिबल है। इक्यावन और दो दोनों को मिला के एक सौ दो से डिविजिबल हो गया, हेंस डिविजिबल बाई 102। और जैसे ही भैया 102 से डिविजिबल हुआ रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। बात समझ में आ गई। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में है कि एरिया ऑफ रोम्बस कैलकुलेट करें जिसका डायगोनल क्या है seven and six. Area of rhombus का जो फॉर्मूला होता है one by two D one D two होता है, तो यहाँ से आ जाएगा वन बाई टू, एक है सात एक है छः, तो आंसर आ गया twenty one. Twenty one centimetre square मतलब ऑप्शन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर 11 में रीता जो ऑफिस जाती है 40 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से, आती है 60 के स्पीड से, एवरेज स्पीड क्या होगा? वी एवरेज ये होता है आपका two V one V two divide by V one plus V two. ये कब होता है? जब सेम ही डिस्टेंस डी में एक बार तो आप वी वन से जा रहे हैं, दूसरी बार वी टू से आ रहे हैं। ये बात तो पता है आपको, नहीं पता है तो याद रखिएगा, काम का चीज़ है। वी के जगह पे एस भी लिखा रहेगा, S for speed and V for भी हम स्पीड लिख ही सकते हैं। तो दो गुना चालीस गुना साठ ऊपर आ गया और नीचे हो गया चालीस जोड़ साठ, तो छः चार के चौबीस गुना अड़तालीस, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा इनका एवरेज स्पीड हो गया है, जो कि है ऑप्शन नंबर 3।
क्वेश्चन नंबर बारह में कि एसी का प्राइस है अड़तालीस हज़ार, शॉपकीपर ने बारह परसेंट का डिस्काउंट दिया, गेन उसे हुआ दस परसेंट का। अगर कोई डिस्काउंट नहीं देता तो इसे गेन कितने का होता? कोई डिस्काउंट नहीं देने का मतलब है कि अड़तालीस हज़ार का अड़तालीस हज़ार में ही बेच देता। सबसे पहले देखिए यहाँ पे कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का रेशियो निकालना है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि ये होता है हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट बटा हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। जब भी डिस्काउंट परसेंट और प्रॉफिट परसेंट दिया रहे हम कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का रेशियो निकाल सकते हैं। कितना का डिस्काउंट दिया है? दस बारह परसेंट का डिस्काउंट दिया, फायदा कितने का हुआ है इसको? दस परसेंट का हुआ है, मतलब कि अट्ठासी बटा एक सौ दस, बाईस सौ अट्ठासी, बाईस पच्चीस एक सौ दस। मतलब समझ रहे हैं कि कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का जो रेशियो हो गया ना दोस्त, फोर बाई फाइव हो गया। बोले कि चलो ठीक है, अगर कोई डिस्काउंट ही नहीं दिया, डिस्काउंट नहीं देने के केस में भैया जो मार्क प्राइस है वही सेलिंग प्राइस होता है, तो इस रेशियो से बोल सकते हैं कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो भी चार बटा पाँच हो गया। मतलब चार का आइटम पाँच में बिक रहा है, एक का फायदा हो रहा है, परसेंटेज प्रॉफिट कितना होगा एक बटा चार गुना सौ, जो कि क्या है पच्चीस प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे चलिए। तेरह में क्या दिया है कि स्पीड ऑफ बोट जो स्टील वाटर में फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है अपस्ट्रीम से। देखिए स्टील वाटर में अपस्ट्रीम से फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, स्टील वाटर में एक्स है, अपस्ट्रीम में एक्स माइनस वाई, क्योंकि अपस्ट्रीम में धारा के विपरीत आप जाते हैं, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, मतलब ए दो है तो ए क्या हो गया तीन हो गया। यहाँ से हम बोल सकते हैं टू एक्स का वैल्यू हो गया है three x minus three y, भैया एक्स का वैल्यू हो गया थ्री वाई, मतलब जो बोट का स्पीड है वो धारा के स्पीड का तीन गुना है, यही बात है। बोट जो है ट्वेंटी मिनट्स लेती है point reach from point P point Q from point P in downstream, then how much time it will take to reach point P from point Q in upstream. देखिए क्या यहाँ पे डी सेम है, बोले कि हाँ डी सेम है। अगर डी सेम है तो भैया देखिए डिस्टेंस का वैल्यू क्या होता है स्पीड इंटू टाइम। अगर डी सेम हो गया तो बोल सकते हैं कि एस वन टी वन का वैल्यू S two T two होगा, बोलेंगे कि काहे नहीं बोलेंगे, बोल सकते हैं। तो जो स्पीड का रेशियो होगा ना दोस्त, वो टाइम के रेशियो का उल्टा हो जाएगा। यहाँ तक तो बात सही है। तो T two by T one, T two हम आने का लेते हैं मतलब डाउन स्ट्रीम, एंड टी वन मान लीजिए जाने का ले रहे हैं। तो अब जब टी टू हमने क्या लिखा आने का मतलब डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम का स्पीड कितना होगा, डाउन स्ट्रीम का स्पीड का मतलब होता है डाउन स्ट्रीम में टी आर ई ए एम, आप धारा के साथ जाएंगे तो एक्स जोड़ वाई आएगा, एक्स जोड़ वाई करेंगे तो एक्स का वैल्यू तीन वाई है, चार वाई हो जाएगा। अपस्ट्रीम में क्या होगा, अपस्ट्रीम में एक्स माइनस वाई होगा। एक्स माइनस वाई क्यों? क्योंकि आप धारा के विपरीत जा रहे हैं, तो थ्री वाई माइनस वाई करेंगे तो क्या आएगा टू वाई। तो जो समय है आपका टू इज टू वन आ रहा है। बात समझ में आ गया। तो डाउन स्ट्रीम में अगर टाइम टू लगता है तो अपस्ट्रीम में टाइम क्या लगेगा, वन लगेगा, सीधे हाफ। क्वेश्चन में है कि ट्वेंटी मिनट्स लगता है डाउन स्ट्रीम में, तो अपस्ट्रीम में कितना लगेगा, तो डबल लग जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा बीस का डबल चालीस। बात समझ में आ गई। चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौदह में है आपका कि अमित जो है वह भगत से तीन गुना अच्छा काम करता है, मतलब ज़्यादा तेज़ी से करेगा। अमित जो है काम को पचास दिन में कंप्लीट, पचास दिन कम लेता है भगत से टाइम को कंप्लीट करने में। अगर दोनों एक साथ काम करेंगे तो कितनी जल्दी काम हो जाएगा। आइए देखिए, अमित एंड भगत की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे इफिशियंसी का रेशियो लिखेंगे, यहाँ पे टाइम का रेशियो लिखेंगे। इफिशियंसी का रेशियो अगर देखें तो अमित जो है भगत से तीन गुना ज़्यादा है, तो थ्री बाई वन होगा और टाइम एक बटा तीन हो जाएगा, क्योंकि टाइम सीधे उल्टा हो जाता है। अभी क्या है कि अमृत जो है आपका भगत से पचास दिन कम लेता है, तो अमृत भगत से कितना दिन कम लेता है, बोले कि दो यूनिट कम लेता है। दो का वैल्यू कितना हो गया पचास, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा पच्चीस, मतलब अमृत का इफिशियंसी पच्चीस हो गया है। अब बताइए अगर हम पूछे टोटल वर्क कितना होगा, तो अमृत का इफिशियंसी तीन है और टाइम लेता है पच्चीस, तो तीन और पच्चीस कितना हो गया पचहत्तर, और हमें निकालना है भैया टाइम, तो पचहत्तर यूनिट काम करना है, दोनों मिल के करेगा, तो एक और तीन मिलके क्या हो गया चार, तो पता चल गया कि अठारह पूर्णांक तीन बटा चार सही उत्तर इसका क्या आ गया ऑप्शन नंबर तीन। आगे चलिए, पंद्रह में एक एक नंबर को जब चार पाँच छः से डिवाइड करें तो रिमाइंडर तीन आएगा। Then what is the smallest possible three digit natural number. एक तो आप ऑप्शन से ही देख सकते हैं, जैसे पाँच से डिवाइड करने पे तीन आना चाहिए, तो भैया पहला एंड तीसरा तो हो नहीं सकता है, बाकी बचा ये दोनों, ठीक है। फिर छः से डिवाइड करने पे भी रिमाइंडर तीन आना चाहिए, तो देख लीजिए एक सौ तेईस को छः से डिवाइड करके बीस बार में जा रहा है एक सौ बीस, तीन आ गया। क्या एक सौ तेरह को डिवाइड करेंगे तो एक सौ तेरह को डिवाइड करेंगे छः से तो तीन आएगा, छः पंद्रह छक्का नब्बे, सत्रह छक्का अठारह छक्का अठहत्तर से, अठारह छक्का अठहत्तर से पाँच आ गया। तो एक ही ऐसा ऑप्शन है ना जो दो कंडीशन को सेटिस्फाई किया, तो ऑप्शन नंबर टू हो गया। कुछ करना ही नहीं है क्योंकि ऑप्शन छोटा छोटा था। आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर सोलह में है कि एक वेंडर जो है चालीस प्रतिशत orange orange he had and throws away ten percent of the remainder. ठीक है, जितना भी उसके पास ऑरेंज था उसका चालीस प्रतिशत उसने बेचा है, जो रिमेनिंग है उसका दस प्रतिशत फेंक दिया। Next day he sells fifty percent of the remaining and throws away the rest. What percent of his orange does vendor throw? तो टोटल मान लेते हैं हंड्रेड है। पहले दिन यहाँ पे देखिए एक हो गया सेल, एक हुआ थ्रो, फिर हुआ क्या रिमेनिंग जो अगले दिन चल जाएगा, है ना। तो भैया सेल किया है चालीस प्रतिशत, बचा कितना, बेचने के बाद बचेगा सिक्सटी परसेंट, उसका टेन परसेंट, तो सिक्सटी का टेन परसेंट कितना हो जाएगा छः परसेंट, मतलब छः यूनिट फेंक दिया। छः यूनिट फेंक दिया तो बचा कितना चौवन, ये चौवन कितने दिन जाएगा नेक्स्ट डे के लिए चला गया। नेक्स्ट डे क्या हुआ है, वह फिफ्टी परसेंट ऑफ रिमेनिंग जो है बेच दिया, तो सेल कितना किया इसका फिफ्टी परसेंट ट्वेंटी सेवन हो जाएगा फिफ्टी परसेंट, और बाकी फिफ्टी परसेंट फेंक दिया, मतलब सत्ताईस यूनिट फेंक दिया, यही बात है ना। तो टोटल थ्रो कितना किया, ये है आपका थ्रो, तो भैया थ्रो किया है सत्ताईस प्लस छः तैंतीस, तो तैंतीस परसेंट हो गया सही आंसर, क्योंकि हम सौ में लेके चल रहे थे, तो सही आंसर क्या आएगा option number three. Question number seventeen में है कि राजू जो एक ओल्ड मोबाइल बत्तीस सौ में खरीदा है, आठ सौ खर्चा किया और फिर अड़तालीस सौ में बेच दिया, कितना फायदा होगा। बत्तीस सौ में लिया, आठ सौ खर्चा किया, मतलब उसका लागत हो गया चार हज़ार, आठ सौ अड़तालीस सौ में बेच दिया, तो परसेंटेज फायदा कितना हुआ, आठ सौ का फायदा हुआ है। चार हज़ार रुपये गुना का सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट। तो इस ट्रांजेक्शन में उस बंदे, ये जो कि राजू है, ट्वेंटी परसेंट का फायदा हुआ। अठारह में है कि उन्नीस सौ को चार लड़के, पांच लड़कियां, छः महिलाएं में डिवाइड किया गया है और ऐसा है कि share of boy, girl and women का रेशियो है nine is to eight is to four. तो हमें बताना है कि शेयर ऑफ अ गर्ल कितना है। तो क्वेश्चन में दिया है शेयर ऑफ अ बॉय, एक लड़का, एक लड़की और एक वुमन, इसका रेशियो है nine is to eight is to four. उन्नीस सौ जो है वो चार लड़के, पांच लड़कियां और छह महिलाओं में डिवाइड हुआ है। तो जो टोटल वाला रेशियो लेके आप चलेंगे तो टोटल लड़के कितने थे, चार, तो इसको चार से गुना करना पड़ेगा ताकि छत्तीस आ जाए। ये हो गया थर्टी सिक्स टोटल लड़कों का रेशियो, मतलब टोटल लड़कों को कितना यूनिट मिला है। लड़कियां पाँच है तो इनको आठ पच्चीस चालीस मिलेगा, महिलाएं छः है तो इनको चौबीस मिलेगा। तो यहाँ से देखेंगे तो क्या आएगा, छत्तीस और चौबीस कितना आता है, साठ और चालीस सौ। टोटल सौ यूनिट का वैल्यू है उन्नीस सौ, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया उन्नीस। इसका मतलब है कि जो महिलाएं, लड़कियों का हमें निकालना है ना, जो लड़कियां हैं ना उनको टोटल कितना मिला, चालीस यूनिट मिला है, तो चालीस गुना नाइनटीन ये टोटल मिला है टोटल लड़कियों को। हमें निकालना है कि एक लड़की को कितना मिला है, वन गर्ल। तो ये जो चालीस गुना उन्नीस है ये पांच लड़कियों में डिवाइड हुआ है, तो एक लड़की के लिए पाँच से भाग दे देंगे आठ बार में, अठारह बहत्तर और आठ सात पंद्रह, तो एक लड़की को एक सौ बावन रुपये मिलेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, उम्मीद करते हैं लॉजिक आपको समझ में आया कि हमने यहाँ पे छत्तीस, चालीस और चौबीस क्यों लिया। इसमें हमने सिक्स से किया था, इसमें फाइव से किया था, इसमें हमने फोर से किया था। ये इसलिए क्योंकि ये जो रेशियो है एक एक का दिया हुआ है, एक लड़का, एक लड़की और एक वीमेन या फिर महिला। जबकि जो उन्नीस सौ डिवाइड किया था वो चार लड़के, पांच लड़कियां और छह महिलाओं में डिवाइड किया गया था, इसलिए हमने मल्टीप्लाई किया कॉरेस्पॉन्डिंग नंबर से। यहाँ पे आपके पास है कि L है, M है, N है, K है। L M का वैल्यू है two is to seven, M N है थ्री इज टू फोर और N के है फोर्टीन इज टू फाइव. जो खाली जगह है उसको भरते हैं, पता होगा। तो सात के बाद खाली है तो सात सात रखेंगे, चार के बाद खाली है चार, तीन के पहले तीन, चौदह के पहले है तो चौदह एंड चौदह रख देंगे। अभी मल्टीप्लाई करेंगे, दो तीन छः, चौदह छः चौरासी हो गया यहाँ से। फिर सात तिया इक्कीस, इक्कीस को चौदह से करेंगे तो कितना आएगा, चौदह का चौदह, चौदह दूना अट्ठाईस, एक उनतीस, यही होगा ना इक्कीस, हाँ।
फिर यहाँ से करेंगे तो सत चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस को चौदह से करेंगे, या फिर चौदह चौके छप्पन, छप्पन को सात से करेंगे तो सात छक्के बयालीस और पैंतीस और चार उनचालीस, हाँ यहाँ से बीस सत्ते एक सौ चालीस दिख रहा है। मतलब सात से सबसे पहले दिख रहा है कि कट जाएगा सबको, तो सात से कितनी बार में जाएगा, फिर चौदह से कट रहा है क्या, चौदह छक चौरासी, चौदह दूना अट्ठाईस, एक, यहाँ से कितना आ जाएगा, चौदह दूना अट्ठाईस और चौदह अट्ठे एक सौ बारह एंड चौदह धाके एक सौ चालीस, छः इक्कीस अट्ठाईस दस। तो सही उत्तर क्या आ गया है ऑप्शन नंबर वन। आगे चलिए बीस नंबर पे, जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा। इसमें है कि एक ब्लूटूथ स्पीकर है जिसको या तो पैंतीस सौ कैश में दे सकते हैं या एक हज़ार क्या क्या होगा डाउन पेमेंट होगा, और फिर बाकी जो पैसे हैं उसको तीन इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में देना पड़ेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट है twelve point five percent per annum और इंटरेस्ट को एनुअली कंपाउंड किया गया, तो हमें बताना हर एक इंस्टॉलमेंट कितना होगा। देखिए पैंतीस सौ में मिल जाता, लेकिन एक हज़ार का डाउन पेमेंट है, तो अब जो है पच्चीस सौ चुकाना है, पच्चीस सौ अभी के हिसाब से चुकाना है, बात समझ में आ गई। लेकिन ये जो है कितना इंस्टॉलमेंट में दे रहा है, थ्री इक्वल इंस्टॉलमेंट में दे रहा है ना। तो भैया आइए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को पहले देख लीजिए। पच्चीस सौ अभी का वैल्यू है, तीन साल के बाद का वैल्यू अलग अलग होगा और हर एक साल के एंड में जो है ये चुकाएगा कुछ पैसे। बारह दशमलव पाँच प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा आठ। इसका मतलब है अगर पहले साल वह चुकाना सोचता है तो आठ यूनिट के बदले उसे नौ यूनिट खर्च करने पड़ेंगे या नौ यूनिट देने पड़ेंगे। दूसरे साल के एंड में जब वो पैसा देने जाएगा तो इसका स्क्वायर करेंगे, तो अगर वो उधार लिया होता चौंसठ यूनिट तो दूसरे साल के अंत में उसे इक्यासी यूनिट देने पड़ेंगे, तब जाकर मामला सेटल हो जाएगा। लेकिन अगर तीसरे साल के अंत में कुछ पैसे चुकाना चाहता है तो इसका फिर पावर थ्री करेंगे ऊपर वाले का, तो आ जाएगा पाँच सौ बारह, इधर आ जाएगा सात सौ उनतीस। कहने का मतलब है कि अगर शुरुआती में उसने पाँच सौ बारह रुपये लिए होते तो तीसरे साल के अंत में सात सौ उनतीस रुपये देकर चुकाना पड़ता। इधर वाला जो है ना ये इंस्टॉलमेंट का सीन है और इधर वाला क्या है आपका अमाउंट जो उसने स्टार्टिंग में लिया है। अभी इंस्टॉलमेंट तो सेम है, तो इक्यासी वाले को नौ से गुना करेंगे, ऊपर वाले को इक्यासी से करेंगे, दोनों साइड करना है। तो इक्यासी से करेंगे तो कितना आएगा आठ अट्ठी अट्ठी चौंसठ। तो दिख रहा है तीसरे साल के अंत में जो सात सौ उनतीस रुपये हैं वो पहले साल का छः सौ अड़तालीस रुपये को सॉर्ट आउट कर देगा, अगर एक ही साल के अंत में आप चुकाते तो। यहाँ पे नौ चौका छत्तीस आ रहा है, नौ छक चौवन तीन संतावन। यहाँ जहाँ तक कि दूसरा इंस्टॉलमेंट जो है पाँच सौ छिहत्तर रुपये के वैल्यू को चुका रहा है और तीसरा पाँच सौ बारह। तो अगर आप इधर देखेंगे तो छः दो आठ आठ सोलह हो गया एंड सात चार ग्यारह एक बारह एक तेरह हो गया।
और पाँच पाँच दस छः सोलह सत्रह हो गया, मतलब सत्रह सौ छत्तीस रुपये चुकाने के लिए उसे सात सौ उनतीस रुपये का इंस्टॉलमेंट देना पड़ रहा है। लेकिन एक्चुअली में उसे चुकाना कितना है, पच्चीस सौ चुकाना है। सत्रह सौ छत्तीस चुकाने के लिए सात सौ उनतीस रुपये का तीन इक्वल इंस्टॉलमेंट देना पड़ रहा है। पच्चीस सौ चुकाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सत्रह माफ कीजिए सात सौ उनतीस बटा सत्रह सौ छत्तीस और गुना पच्चीस सौ, इतना करना पड़ता। अब यही कैलकुलेशन है, इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे और आंसर आ जाएगा। और हमने कैलकुलेट किया है तो ये वैल्यू आ रहा है दस सौ उनचास दशमलव आठ, और दस सौ उनचास दशमलव आठ एक ही ऑप्शन में आया है जो कि ऑप्शन नंबर थ्री। तो ये इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन थोड़ा ज़्यादा था, तो उम्मीद करते हैं बाकी चीज़ें आपको समझ में आई होगी कि लॉजिक वगैरह क्या है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए पेपर के सॉल्यूशन के साथ।